बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Three class students, how are you? I am your junior English teacher. आज मैं आपको आपकी जूनियर की बुक के page number sixty, page number sixty six का की ट्रांसलेशन करवाऊंगी, इसकी लेसन की रीडिंग करवाऊंगी। आप सबसे पहले यहाँ पर इसके पेज के लेफ़्ट साइड पर कॉर्नर पर डेट पुट करेंगे, छोटी सी लाइन ड्रॉ करेंगे बिल्कुल straight, twenty second six two thousand twenty. John and the cherries, John and the cherries, John और शाहदाने। वो इसकी मैं आपको पहले रीडिंग करवाती हूँ। One day John went shopping with his mother. एक दिन जॉन अपनी मदर के साथ ख़रीदारी के लिए गया। जिन वर्ड्स को मैंने के मैंने मीनिंग लिखे हुए हैं, आप इन वर्ड्स को साथ साथ हाईलाइट कर कर इनके मीनिंग लिखती रहें। वन डे एक दिन John went shopping went shopping with his mother. एक दिन जॉन अपनी मदर के साथ ख़रीदारी के लिए गया। Their first call was at the green grocer's. वो सबसे पहले ग्रीन ग्रोसर सब्ज़ी फरोश के पास गए। And while his mother was buying, और जब इस दौरान जबकि उसकी मदर ख़रीद रही थी सम फ्रूट, कुछ fruits, John looked longingly, John ने देखा ललचाते हुए एट अ बॉक्स कंटेनिंग, एक बॉक्स में जिस जो कि मुश्तमिल था लवली रेड चेरीज़, रेड सुर्ख रंग की चेरीज़ पर। Help yourself to a handful John, said the green grocer. सब्ज़ी फरोश ने कहा अपने हा, अपने हाथों से मुट्ठी भरकर ये help your help yourself to a to a handful John, said the green grocer, but John did not move. लेकिन जॉन ने मूव मूवमेंट नहीं की। सब्ज़ी फरोश ने उसको कहा कि अपने मुट्ठी भर के अपने हाथ से ये ले लो, लेकिन उसने हरकत नहीं की। I am sure, मुझे यकीन है, बट लाइक चेरीज़, लेकिन you like cherries, मुझे पता है कि तुम्हें, मुझे ये यकीन है इस बात का कि तुम्हें चेरीज़ पसंद हैं। Don't you, क्या तुम्हें पसंद नहीं है? आस्क्ड the puzzled shopkeeper, परेशान परेशान दुकानदार ने पूछा। And John nodded his head quickly, और जॉन ने नफ़ी में अपना सर हिलाया तेज़ी से। थिंकिंग, सोचते हुए, that the boy was too shy, उसने ये सोचते हुए कि लड़का बहुत शर्मीला है। To help himself the green grocer went to the box and gave John a large handful. उसने अपने हाथों से उसको मुट्ठी भरकर uh, उस डिब्बे में से uh, लार्ज हैंडफुल एक बड़ी मुट्ठी भरकर उसको वो चेरीज़ दे दी। When they had left the shop जब उन्होंने दुकान को छोड़ा मतलब वो आगे गए John mother asked him John की मदर ने उससे पूछा why he had not taken why he had not taken the cherries कि उसने वो चेरीज़ क्यों नहीं ली थी when the green grocer had told him to तो जब जब सब्ज़ी फरोश ने उसको आ, कहा था लेने के लिए। वेल, अच्छा you see आपने देखा मम्मी मम्मी आपने देखा रिप्लाइड जॉन जॉन ने आंसर किया जवाब दिया His hand is twice as big as mine उसके हाथ मेरे हाथ से दुगने बड़े थे। His hand is twice as big उसके हाथ मेरे हाथ से दुगना थे मतलब वो बड़े थे। तो उसका मतलब ये था कि ये जो चेरीज़ हैं जब मैं उठाता तो मेरे हाथ छोटे हैं तो कम चेरीज़ आती और वो जब शॉपकीपर ने ये चेरीज़ उठाई हैं तो उसके हाथ बड़े हैं तो वो मतलब जब उसने उठाई तो वो बड़ी ज़्यादा आ गई। तो इसलिए मैंने ख़ुद नहीं उठाई थी। देख लें आप उस बच्चे की समझदारी। तो इस इस लेसन में जो जो भी वर्ड्स मीनिंग मैंने लिखे हुए हैं, आप इन वर्ड्स को हाईलाइट करके इनके मीनिंग्स बहुत प्यारी राइटिंग में छोटी सी लाइन ड्रॉ करके साथ साथ लिखते रहेंगे। तो ये था हमारा आज का काम। ओके, अल्लाह हाफिज़।